नमस्कार दोस्तों, सबसे पहले tech न्यूज़ और लेटेस्ट अपडेट पाने के लिए अभी हमारे चैनल Indian tech जुगाड़ को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन पर क्लिक कीजिए।
नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है शरण कुमार, आप देख रहे हैं Indian Jugad Tech. फ्रेंड, जैसा कि आपको पता होगा, अभी जियो ने अपना jio phone लॉन्च किया था और उसमें आपका सिर्फ और सिर्फ जियो का सिम लगने वाला है और सिंगल सिम मोबाइल होने वाला है ये jio phone. इस यानी कि सिर्फ आप इसमें जियो का सिम इस्तेमाल कर पाएंगे, उसके अलावा किसी भी और दूसरे operator का सिम इसमें नहीं इस्तेमाल कर पाएंगे। तो ऐसे में दूसरे जो operators हैं वो इस समय घबरा गए हैं कि अब जो काफ़ी ज़्यादा सब्सक्राइबर है, क्योंकि जियो ने जो यहाँ पर टारगेट रखा है वो 100 मिलियन मोबाइल सेल करने का रखा है, तो काफ़ी ज़्यादा सब्सक्राइबर जो हैं वो जियो की तरफ जाने वाले हैं। तो ऐसे में अब Airtel की तरफ से नया मूव निकल के आया कि Airtel भी अब jio phone की तरह ही कुछ ऑफर्स लेकर आने वाला है। लेकिन Airtel ने ये कहा है कि वो खुद का अपना मोबाइल लॉन्च नहीं करेगा। जो अदर कंपनियां हैं जैसे इंटेक्स, लावा या माइक्रोमैक्स है, वो काफ़ी अच्छे अच्छे बंडल्ड ऑफर उन मोबाइल्स के लिए लेकर आने वाला है। यानी कि jio phone की तरह जैसे जियो अपनी फ़िलहाल सर्विसेज देता है वो 3 महीने के लिए, या अपने जो ऐप्स रहते हैं वो उस फ़ोन के साथ Free देता है। तो अब Airtel भी कुछ ऐसा करने वाला है, वो शुरू में इन फ़ोन्स के लिए कुछ ऑफर देगा जिसमें आपको कुछ डाटा मिलेगा और जो Airtel के कुछ एक ऐप्स है वो आपको यूज़ करने को मिलेंगे। और Airtel ने कहा है कि Airtel के ये ऑफर आपको अगस्त से ही मिलने शुरू हो जाएंगे, यानी कि jio phone के आने से पहले ही Airtel ऐसे ऑफर देने शुरू कर देगा। जितने भी अब 4G feature phone आने वाले हैं या जो भी Airtel चाहेगा जिस फ़ोन के लिए, अब उन फ़ोन्स के लिए Airtel की तरफ से अगस्त में ऑफर आने वाले हैं। साथ ही Airtel ने ये भी कहा है कि वो मार्च 2018 तक अपनी 4G VoLTE service पूरे इंडिया में लॉन्च करने जा रहा है। तो यहाँ पर सारे का सारा जो Airtel है वो जियो को फॉलो करता जा रहा है, जैसा जियो कर रहा है वैसा का वैसा ही Airtel करता जा रहा है। सो फ्रेंड्स, आपको क्या लगता है Airtel की स्ट्रेटेजी कामयाब हो पाएगी? जैसे jio phone यहाँ पर लॉन्च किया गया, क्या Airtel की तरफ से जो बंडल्ड ऑफर आने वाले हैं, जितने भी मोबाइल सब 4G feature mobile होने वाले हैं उन सब के लिए, तो क्या Airtel इसमें कामयाब हो पाएगा और ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइबर अपनी तरफ अट्रैक्ट कर पाएगा, या jio phone के आने से काफ़ी ज़्यादा सब्सक्राइबर जियो में जाने वाले हैं? सो फ्रेंड्स, आपका क्या ओपिनियन है, एक बार कमेंट करके बताइए कि जो सब्सक्राइबर हैं वो जियो की तरफ जाने वाले हैं या Airtel के इस बंडल्ड ऑफर के कारण वो Airtel की तरफ आने वाले हैं। सो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में इतना ही। अगर आप चाहते हैं आपको ऐसे ही लेटेस्ट tech न्यूज़ मिलती रहे तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद दोस्तों आज का वीडियो देखने के लिए।